Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Gujarat Titans versus Mumbai Indians IPL match जो ही खेला जाएगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस होने वाले हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सब पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं वेन्यू की, सो ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में मैच खेला जाएगा। अगर देखा जाए तो इस सीजन जितने ही मैचेस हुए हैं अच्छा हाई स्कोरिंग ग्राउंड यहां पर रहा है और चौके छक्के जो हैं अच्छे खासे लगते हैं। तेईस मैचेस जो हुए हैं यहाँ पे उसमें एवरेज जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है वो एक सौ सत्तर का रहा है। और जो लास्ट मैच हुआ है जो अभी खत्म हुआ है यहाँ पर डीसी और सनराइजर्स का, सो उस मैच में भी अगर हमने क्या देखा, हमने देखा जो बैटिंग करना था ना वो काफ़ी इजी था, मतलब छक्के जो हैं वो बहुत ईजिली लग रहे थे, जो पावर हिटर्स हैं वो बहुत आसानी से छक्के लगा रहे थे, बैट पर बॉल काफ़ी अच्छी आ रही थी। सो आप एक अच्छा रन फेस्ट जो है इस मैच से एक्सपेक्ट कर सकते हो। और हार्ड हिटर्स भी जो है जैसे पोलार्ड हो गया, टिम डेविड, मिलर जो है, hardik pandya, ये भी गेम में आ सकते हैं, रन ये अच्छा कर सकते हैं। सो इन प्लेयर्स पर भी अपनी ग्रैंड लीग टीम में जरूर ध्यान रखना है। बात करते हैं गुजरात टाइटंस की, सो यहां से कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। यश दयाल अगर अवेलेबल हैं, मतलब फुली फिट हैं, सो वो प्रदीप सांगवान की जगह खेल सकते हैं, अदरवाइज जो है टीम सेम टीम के साथ जाना चाहेगी। मुंबई की बात करें सो लास्ट मैच जो है जीत कर आ रही है, सो मुश्किल से तो जीते हैं, सो मेरे हिसाब से तो विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ कोई जो है छेड़खानी नहीं करनी चाहिए। बाकी टीम हार जब जब टीम ऑलरेडी बाहर हो चुकी है तो अगर किसी और को भी एक आधे मैच के लिए ट्राई करना चाहे तो कर सकती है, लेकिन इस मैच में मुझे उम्मीद नहीं है कि कोई खास चेंज यहां से होता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं यहां पर विजन इलेवन पे बीस हजार रुपए का Free Giveaway है, डेली यहां पर Free Giveaway होता है, तो Free Giveaway ज्वाइन कर लिया करो। बीस हजार का डेली होता है, कभी कभी एक लाख का भी होता है। सो विजन इलेवन ऐप डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है, तीन सौ रुपए का साइन अप bonus भी आपको मिल जाएगा। बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की। सो बुमराह ने शुभमान गिल को एक बार आउट किया हुआ है यहां पर बीस बॉलों के अंदर। बुमराह ने यहां पर रिद्धिमान साहा को एक बार आउट किया हुआ है चवालीस बॉलों के अंदर। राइली मेरेडिथ ने तेवतिया को एक बार आउट किया हुआ है, सिर्फ एक ही बॉल डाली थी उसी में ही आउट कर दिया था। जोसेफ की जो है बैटल अच्छी हो सकती है, यहाँ पर एल्जारी जोसेफ ने जो है रोहित शर्मा को तीन बार आउट किया हुआ है इकसठ बॉलों के अंदर। मोहम्मद शमी ने रोहित शर्मा को दो बार आउट किया हुआ है चालीस बॉलों के अंदर। लोकी फर्गुसन ने ईशान किशन को एक बार आउट किया हुआ है नौ बॉलों के अंदर और मोहम्मद शमी ने सूर्य कुमार को एक बार आउट किया हुआ है चौदह बॉलों के अंदर। बात करते हैं दोनों टीम्स की। सो गुजरात जो है कंफर्टेबल नजर आ रही है, प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाना चाहिए। एक विन दूर है, सो जैसे ही वो विन हो जाएगी सो तो कंफर्म हो जाएगा, बट अभी भी कंफर्म ही मान के चलो। दस में से आठ मैच जीती है, दो हारी है सिर्फ। शुभमान गिल ओपन करेंगे यहाँ पर रिद्धिमान साहा के साथ। शुभमान गिल जो है अच्छा कर सकते हैं इस मैच में, इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि जिस तरीके का विकेट है, देखो यहाँ पर स्टार्टिंग के एक से दो ओवर स्विंग हो सकता है, लेकिन यहाँ पर इस सीजन तो मुंबई के पास स्विंग बॉलर भी नहीं है। मतलब आप देखें बुमराह है, बुमराह जो है इतने कोई सेटफुल नजर नहीं आ रहे हैं, इस सीजन काफी निराश करा है। और जो स्टार्टिंग में फिर करेंगे वो है डैनियल सैम्स, जो इतनी ज्यादा स्विंग नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जो है स्टार्टिंग में शुभमान गिल अगर एक से दो ओवर सर्वाइव कर जाएं तो अच्छा कर सकते हैं। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाती है। रिद्धिमान साहा विकेट कीपिंग करेंगे प्लस ओपन करेंगे। सेम चीज है कि मुंबई का पेस अटैक बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, सो यहाँ पर जो है साहा और शुभमान गिल अच्छा कर सकते हैं कंसिडरिंग दिस। और जो है दोनों टीमों अगर देखें जाए तो ब्रेबॉर्न में ओपनर्स अच्छा कर रहे हैं, बैट, बैट्समैन जो है वो अच्छा कर सकते हैं यहाँ पर, स्पेशली पहली इनिंग का जो बैट्समैन है, सो ध्यान रखना है, दोनों अच्छे पिक आपके लिए बन सकती हैं। साई सुदर्शन की बात कर तो साई सुदर्शन की बात करें, ये मैंने पिछली वीडियो में बताया था यार, ये प्लेयर बहुत टैलेंटेड है और कमाल का खिलाड़ी है ये प्लेयर। सो ये आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन एक चीज का जिसका ध्यान रखना है वो ये है कि अगर ओपन स्टैंड अच्छा लग जाए, देखो शुभमान गिल और साहा जो है मोस्टली कोई ना कोई जल्दी आउट हो ही जाता है इन पे, ठीक है। लेकिन अगर जिस मैच में भी ये दोनों अच्छा खेल गए, सपोज करो सात आठ ओवर खेल गए, तो यहाँ पर सुदर्शन की जगह हार्दिक पांड्या आ जाएंगे मेरे हिसाब से, और उसके बाद मिलर और फिर तेवतिया और फिर सुदर्शन, एक आधे मैच में ऐसा हो सकता है। इवन दो यहां पर गिल और साहा जो है मोस्टली कोई ना कोई जल्दी आउट इनमें से हो ही जाता है। सो ये चीज का ध्यान रखना है। सुदर्शन एक अच्छी डिफरेंशियल पिक जरूर बन सकते हैं। हार्दिक पांड्या अपनी फॉर्मर टीम के साथ खेल रहे हैं और मोस्टली ये रहा है इस आईपीएल में, जब जब जैसे आज वार्नर खेले थे सनराइजर्स के against, so man of the match बने, रन करे हैं, तो फॉर्मर टीम वाला प्लेयर जो है वो ट्राई कर रहा है कि यार पुरानी टीम को बताया जाए कि भाई आपने जाने गलत दिया है हमें। सो हार्दिक पांड्या जरूर बताना चाहेंगे। सो स्मॉल लीग में और इवन ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाते हैं। वाइस कैप्टन ज्यादा अच्छे बन जाते हैं क्योंकि बॉलिंग अभी कर नहीं रहे और इन्होंने टॉस टाइम पे खुद ही बोला है कि अभी इतनी जरूरत पड़ नहीं रही है, सो जब टाइम आएगा आराम से वो टाइम ले रहे हैं। सो सेमीफाइनल के राउंड आप उम्मीद कर सकते हो कि हार्दिक पांड्या जो है बॉलिंग करेंगे, जरूरत आने पर कर जाएंगे। अभी तो तेवतिया का भी यूज नहीं कर रहे हैं। डेविड मिलर एक अच्छी चॉइस बन सकती है डिफरेंशियल खिलाड़ी, क्योंकि डेविड मिलर इस सीजन अच्छा भी कर रहे हैं और इस ग्राउंड पर आपने जैसे देखा पुरन ने एंड में आके या रोवमैन पॉवेल ने आके एंड में आके बहुत ईजिली छक्के लगाए हैं इस मैच में, ठीक है। और वो स्टेट यहाँ पर ब्रेबॉर्न में ही हुआ है मैच, ठीक है। सो यहाँ पर डेविड मिलर एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकते हैं। राहुल तेवतिया प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट है गुजरात के लिए, बट हल्का सा रिस्की बन जाते हैं क्योंकि बैटिंग काफी नीचे कर रहे हैं। इवन दो मोस्टली हर मैच में इनकी बैटिंग आ जाती है और हर मैच में इन्होंने मोस्टली रन करे भी हैं, ठीक ठाक पॉइंट्स दे देते हैं। बॉलर भी काफी अच्छे हैं लेकिन बॉलिंग करवाई नहीं जा रही है। राशिद खान एक अच्छे पिक बन जाते हैं स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की विकेट्स नहीं मिल रहे हैं ज्यादा, लेकिन मुंबई के अगेंस्ट निकाल सकते हैं और यहाँ पर सातवें नंबर पे आके बैटिंग भी कर जाते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और आपकी टीम में होने चाहिए। एल्जारी जोसेफ जो है सिलेक्शन काफी कम है, ठीक है, और ये जो है अच्छा कर सकते हैं, ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है। सिलेक्शन काफी कम है, जरूर ट्राई कर सकते हो, डेथ में विकेट निकाल सकता है। सो एक स्मॉल लीग में अगर आप एक डिफरेंशियल प्लेयर की तरफ जाना चाहते हो तो जोसेफ एक अच्छा कर सकता है, ध्यान रखना है, ठीक है। प्रदीप सांगवान की बात करें तो प्रदीप सांगवान जो है दो पिछले दो मैच से खेल रहे हैं, पहला मैच जो खेले थे उसमें विकेट्स निकाले थे, डिसेंट पिक है, ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर सकते हो। अब काफी टाइम से जो है प्रदीप सांगवान जो है वो खेल रहे हैं, मतलब 2008 के टाइम से, तो अब जो स्पीड है ना, थोड़ी स्पीड भी ड्रॉप हो गई है, अदरवाइज पहले अच्छे जो स्पीड से बॉल करते थे। लोकी फर्गुसन जो है मोस्टली सेकंड इनिंग्स में जब बॉलिंग करते हैं, मतलब जब ठीक है सेकंड इनिंग्स में जो है बॉल करते हैं तब विकेट्स निकालते हैं, फर्स्ट इनिंग्स में उतने विकेट नहीं निकाल पाते, लेकिन सेकंड इनिंग में जो है अच्छी बॉलिंग इनका ज्यादा अच्छा रहता है, तो सेकंड इनिंग में जो है आप लॉकी फर्गुसन को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। मोहम्मद शमी, सिंपल सी बात है, पहले एक दो ओवर में अगर विकेट ले जाते हैं तो उस मैच में दो से तीन विकेट लेते हैं, अदरवाइज अच्छी खासी पिटाई हो जाती है। तो वो लास्ट मैच में जैसे लिविंगस्टोन ने अच्छे आड़े हाथों लिया, 117 मीटर का छक्का मारा यार, बहुत होता है 117 मीटर। सो मोहम्मद शमी लेकिन अच्छा कर सकते हैं, लास्ट मैच में पिटाई हुई है, सो इस मैच में रिडेम्पशन चाहेंगे और अच्छा करने की ट्राई करेंगे, सो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। यहाँ पर डेथ बॉलिंग की बात करें तो फर्गुसन है और यहाँ पर जोसेफ है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर गिल है, हार्दिक पांड्या, मिलर, राशिद खान, फर्गुसन और मोहम्मद शमी टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। मुंबई की बात करें तो ऑलरेडी बाहर हो चुकी है टूर्नामेंट से। रोहित शर्मा ओपन करेंगे, डिसअपॉइंटिंग सीजन रहा है, लेकिन एक आधे मैच में रोहित शर्मा चलेंगे और वो ब्रेबोर्न हो सकता है क्योंकि ब्रेबोर्न का स्टेडियम है जो बैटिंग के लिए थोड़ा सूटेबल रहा है। स्टार्टिंग में अगर शमी का पहला एक दो ओवर सर्वाइव कर जाए तो अच्छा कर सकते हैं। सो ग्रैंड लीग में अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाएगी। ईशान किशन स्टार्ट काफी अच्छा हुआ था, स्टार्टिंग के दो तीन मैच में अच्छा किया, लेकिन उसके बाद से शांत हो गए। अच्छा कर सकते हैं, captain vice captain small league में ट्राई कर सकते हो क्योंकि विकेट कीपिंग भी आपको करके दे देते हैं। सूर्य कुमार यादव लगातार अच्छा कर रहे हैं और अब तो वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं, तो वन डाउन बैटिंग करते हैं तो एक सेफ चॉइस बन जाती है small league captain vice captain की। तिलक वर्मा, तिलक वर्मा का सीजन बहुत शानदार रहा है, बहुत रन कर रहे हैं। सो यहां पर सिंपल सी बात है कि देखो अब क्या होगा कि आप सारे तो बैट्समैन लेकर नहीं चल सकते हो, ठीक है, तो आपको तिलक वर्मा को कब लेना है, अगर आपको लग रहा है कि भाई रोहित शर्मा भैया जो है वो फ्लॉप होने वाले हैं, ठीक है, तो या फिर आप ईशान किशन को ड्रॉप कर रहे हो या दोनों में से किसी को कर रहे हो, तो आप तिलक वर्मा अपनी टीम में लेकर चलना। मतलब कि अगर आपको लग रहा है कि स्टार्टिंग में जल्दी विकेट्स गिर जाएंगे तो तिलक वर्मा आप ले सकते हैं अपनी टीम में। और अगर आपको लगता है ओपन अच्छा स्टैंड लग जाएगा क्योंकि फिर पावर हिटर भी हैं, सो उनको भी पहले प्रमोट किया जा सकता है, सो उस केस में आप इग्नोर कर सकते हैं। कायरन पोलार्ड की बात करें, एक अच्छा ट्रम्प कार्ड स्मॉल लीग के लिए हो सकता है क्योंकि इस टीम में ना ये बॉलिंग भी कर सकता है। अगर आप देखो बॉलर्स कौन कौन है यहाँ पर, बुमराह के चार ओवर मानो, यहाँ पर मेरेडिथ के चार ओवर मान लो, यहाँ पर सैम्स के चार ओवर मान लो। सो ये हो गए बारह ओवर, ठीक है। बचे शौकीन और यहाँ पर कार्तिकेय। कार्तिकेय के आप मान सकते हो कि चार ओवर करने चाहिए, लेकिन जरूरी नहीं है कि करेंगे ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि इनएक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं दोनों, यहाँ पर शौकीन और कार्तिकेय। सो उसके ओवर्स अगर देखो यहाँ पर अच्छी जो है बॉलिंग नहीं करी, मतलब या पिटाई हो गई, तो उस केस में कायरन पोलार्ड है वो बॉलिंग करने आ जाएंगे, और पोलार्ड जो है अगर बॉलिंग करते हैं तो विकेट्स निकाल लेते हैं। प्लस यहाँ पर थर्ड डाउन या फोर्थ डाउन तक बैटिंग कर रहे हैं, सो बैटिंग आने के भी फुल चांसेस बन जाते हैं। सो एक आपके लिए अच्छी पिक रहेगी स्मॉल लीग के लिए, डिफरेंशियल पिक जो आपको जिता सकती है, और प्लस आपके लिए ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाएगी। टिम डेविड लास्ट मैच खेले थे और जो है अच्छा कैमियो खेला था, जिसकी वजह से टीम जीती भी थी। सो टिम डेविड इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और फोर्थ डाउन या थर्ड डाउन तक बैटिंग करेंगे पोलार्ड, और इनमें अगर आ, जो है लास्ट के चार पांच ओवर बचे तो पोलार्ड पहले आएंगे, और अगर विकेट जल्दी गिरते हैं तो यहाँ पर टिम डेविड पहले आ सकते हैं। सो आपके लिए टिम डेविड भी बुरी पिक नहीं है, अच्छा कर सकते हैं ब्रेबॉर्न के स्टेडियम में। सो आप पोलार्ड और डेविड को दोनों को एक टीम ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं ग्रैंड लीग में दोनों को एक टीम में ट्राई कर सकते हो एज अ नॉर्मल प्लेयर। शौकीन की बात करें, अच्छा जो है कॉन्फिडेंट बॉलर है, जरूरत आने पर बैटिंग भी आपको करके दे देगा और ऑफ स्पिन करते हैं और ठीक बॉलिंग कर रहे हैं, मतलब कि लड़का कॉन्फिडेंट है, मेन है कि यार लड़के में कॉन्फिडेंस है। सो यहां पर एक आप अगर रिस्क लेना चाहते हैं सो ट्राई किए जा सकते हैं, स्पेशली ग्रैंड लीग में। डैनियल सैम्स जो है अच्छा खिलाड़ी है, अच्छा ऑलराउंडर है, लोअर ऑर्डर में आपको बैटिंग भी करके दे देते हैं। प्लस क्योंकि चार ओवर कर रहे हैं यहां पर बहुत ज्यादा, अगर किसी और टीम में होते तो चार ओवर नहीं करते, लेकिन यहां पर पूरे ओवर मिलेंगे, सो एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाती है। रायली मेरेडिथ की बात करें, डेथ में बॉलिंग करेंगे और स्पीड से बॉलिंग करते हैं, विकेट निकाल सकते हैं। सो अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है सो एक अच्छी पिक बन जाती है। जसप्रीत बुमराह की बात करें, अगर सबसे ज्यादा किसी ने डिसअपॉइंट किया है, हम लोग बात कर रहे हैं कि विराट कोहली फॉर्म में नहीं है, रोहित शर्मा फॉर्म में नहीं है, ईशान किशन का बहुत मजाक बन रहा है कि इतना करोड़ों रुपए उन्होंने ले लिए हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो यार बुमराह ने तो परफॉर्मेंस दी नहीं है, मतलब विकेट्स निकल ही नहीं रहे हैं। सर बुमराह को मैं जरूर चाहूंगा कि विकेट्स निकालें, क्योंकि टीम इंडिया के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां पर मुंबई के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो जसप्रीत बुमराह को विकेट्स निकालने चाहिए, लेकिन हाँ अगर आप इनकी जगह मेरेडिथ या किसी और को ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि फॉर्म ज्यादा अच्छी नहीं है, but I am backing him कि इस मैच में अच्छा करना चाहिए, स्पेशली अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है। कार्तिकेय की बात करें, लास्ट मैच खेले थे, डिसेंट बॉलिंग इन्होंने करी थी, विकेट्स निकाल सकते हैं और टैलेंट है इनमें। सो अगर आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हो या फिर आप रिस्क लेना चाहते हो बुमराह की जगह, तो आप ट्राई कर सकते हो, स्पेशली फोर सेवन या इलेवन मेंबर खेल रहे हैं तो। डेथ बॉलिंग की बात करें तो बुमराह है और मेरेडिथ हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर रोहित शर्मा है, ईशान किशन है, यहाँ पर सूर्य कुमार, तिलक वर्मा, बुमराह और मेरेडिथ जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं small league captain vice captain, so काफी ऑप्शंस हैं, आपको काफी अलग अलग अपोनेंट इस मैच में देखने को मिलेंगे। सो गिल है, सूर्य कुमार यादव है, हार्दिक पांड्या, ईशान किशन, राशिद खान। ग्रैंड लीग की बात करें तो यहाँ पर पोलार्ड है, बुमराह है, राशिद खान और रोहित शर्मा को आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की teams. So wicket keeping section में हमारे पास दो ऑप्शन गिवन है, यहाँ पर साहा और यहाँ पर ईशान किशन है। मैंने दोनों को अपनी टीम में लिया है, आप चाहें तो किसी एक को ड्रॉप कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर शुभमन गिल, रोहित शर्मा दोनों को मैंने अपनी टीम में लिया है, दोनों का सिलेक्शन कम है इस मैच में। यहाँ पर मैंने सूर्य कुमार यादव को अपनी टीम में रखा हुआ है। आप चाहें तो तिलक वर्मा को देखो, अगर आप लेना चाहते हैं तो उस केस में ईशान किशन या फिर आप रोहित शर्मा में किसी एक को ड्रॉप करके ले सकते हैं। बुरी पिक नहीं है, लगातार अच्छा कर रहे हैं। क्रेडिट देखो, अब रोहित शर्मा के दिन आ गया कि 8.5 क्रेडिट हो गया और तिलक वर्मा 9.5 क्रेडिट हो गया, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो तिलक वर्मा को बिल्कुल ट्राई अपनी टीम में आप कर सकते हैं। डेविड मिलर अगेन एक पिक जो अच्छा कर सकती है, सो डेविड मिलर भी बुरी पिक नहीं है। सुदर्शन की बात करें, सुदर्शन जो है सिलेक्शन काफी कम है और प्लेयर में टैलेंट है, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट बन जाते हैं ग्रैंड लीग में, इवन स्मॉल लीग में भी अच्छा खिलाड़ी है, तेजी से रन बनाता है, लास्ट मैच में अच्छा करके भी आ रहा है, सो इनको भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर टिम डेविड हैं जो फिनिशिंग का रोल करेंगे। इस मैच में मैंने अपनी टीम में पोलार्ड को रखा है क्योंकि एक दो ओवर भी करके दे सकते हैं जो टीम खेल रही है उसके अकॉर्डिंग, और यहाँ पर थर्ड या फोर्थ डाउन तक बैटिंग भी करके दे देंगे। सो पोलार्ड को मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो मैंने हार्दिक पांड्या को लिया है अपनी टीम में। यहाँ पर है डैनियल सैम्स जो अच्छा कर सकते हैं, एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएंगे। तेवतिया है और यहाँ पर शौकीन है जिनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर मैंने मोहम्मद शमी को रखा है, राशिद खान को मैंने अपनी टीम में जगह दी है, बुमराह को रखा है और अभी के लिए रायली मेरेडिथ को रखा है। दो खिलाड़ी जो डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं वो हैं फर्गुसन। फर्गुसन को कब ट्राई कर सकते हैं? अगर टीम जो है सेकंड बॉलिंग कर रही है, मतलब जो है सेकंड जो है गुजरात की बॉलिंग आती है तो उसमें विकेट्स निकाल सकते हैं। और जोसेफ को आप ट्राई कर सकते हैं अगर टीम की पहले बॉलिंग आ रही है, जोसेफ अच्छा कर सकते हैं। तो कोशिश करेंगे इनमें से किसी एक प्लेयर को अपनी टीम में अकोमोडेट करने पे, डिपेंडिंग अपॉन टॉस। सो ये बन जाती है अपनी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंजेस हो सकते हैं टॉस के अकॉर्डिंग। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो वाइस कैप्टन मैंने हार्दिक पांड्या को रखा है, अपनी फॉर्मर टीम के अगेंस्ट खेल रहे हैं, पिछले एक दो मैच में रन नहीं हुए हैं, तो हार्दिक पांड्या कर सकते हैं इस मैच में रन। अब आ जाता है कैप्टन का डिसीजन जो काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब देखो यहां पर ऑप्शंस काफी हैं, यहां पर ईशान किशन है, सूर्य कुमार यादव है, शुभमन गिल है, यहां पर रोहित शर्मा है। ये कुछ ऑप्शंस आपके लिए बन जाते हैं। आप बैटिंग से बॉलिंग में यहां पर आपके पास राशिद खान है, मोहम्मद शमी है, ठीक है। सो कैप्टन जो है मैं क्या सोच रहा हूं, यहां पर मैं शुभमन गिल या फिर ईशान किशन में से इस, इस मैच में सोच रहा हूं। सूर्य कुमार यादव भी अच्छे हैं और यहां पर रोहित शर्मा भी हैं। सो अभी के लिए मैंने ईशान किशन को बैक किया है। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं depending upon toss. So final team Telegram पर आपको मिल जाएगी। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम आपके लिए क्रिएट करी है। टीम नंबर वन जो है हमने रखा है, इसमें शुभमान गिल को जो है कैप्टन किया और पोलार्ड को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है और इस टीम में हमने फर्गुसन को भी रखा हुआ है। टीम टू की बात कर लेते हैं। इसमें हमने क्या किया है कि इस मैच इसमें ना हमने सारे हार्ड हिटर्स, जैसा मैंने आपको बताया कि ब्रेबोर्न में जो है हार्ड हिटर्स को अच्छे से चौके छक्के लगा पा रहे थे, तो पोलार्ड भी आ गए, मिलर भी आ गए, यहाँ पर डेविड भी आ गए, तेवतिया भी आ गए। सो ये कॉम्बिनेशन काफी अच्छा बन जाता है। और ये हमने रोहित शर्मा को कैप्टन और ईशान किशन को वाइस कैप्टन किया है। क्यों किया है? जैसे हम अगर ये दोनों ही स्टार्टिंग में अच्छा कर जाते हैं, मतलब एक अच्छा ओपनिंग स्टैंड हो जाती है, फिर हम मान के चल रहे हैं कि पोलार्ड आ जाएंगे, यहाँ पर डेविड आ जाएंगे, उस तरीके से हमने रखा है। और एंड में के लिए हमने यहाँ पर फर्गुसन को रखा है कि वो विकेट निकाल लें। सो इस तरीके से हमने टीम टू बनाई है। सो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और सेम प्लेयर, एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम में कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। सो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best small league captain choice इस मैच में कौन होने वाली है, कमेंट करके जरूर बताना। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.